सोचिए, दिल्ली में एक लड़की की हत्या होती है, जघन्य हत्या। आप कल्पना कर सकते हैं, लड़की की जो दोस्त निधि बता रही है कि गाड़ी ने सामने से ठोक दिया, लड़की फंस गई, वो उसको खींचते हुए ले गए। वो इस वीडियो में ये भी बात बोल रही है कि गाड़ी को आगे पीछे किया गया था, इसका मतलब उन लोगों को पता था कि गाड़ी में जो है वो लड़की है। सवाल है कि क्या इस मामले में आरोपियों को दिल्ली पुलिस बचाने की कोशिश कर रही है? इसमें लोग रसूखदार हैं, कई सारे सवाल हैं। सोचिए, इसी देश में आरोपियों का एनकाउंटर हुआ था दक्षिण भारत में, पूरे देश में फूल माला बरसाया गया था, टीवी ने उसको खूब कवर किया था। इसी देश में श्रद्धा के 35 टुकड़े किए गए, पूरे मुसलमान बिरादरी को दोषी ठहराया गया। इसी देश में जब मुसलमान और हिंदू वाला मामला होता है तो टीवी अखबार चलाता है, लेकिन सोचिए, एक गरीब बच्ची की हत्या होती है, जघन्य हत्या होती है, उसके शरीर के चिथड़े कर दिए जाते हैं, 35 टुकड़े नहीं, उसकी तो वो हालत कर दी गई कि वो टुकड़ों में भी नहीं बच सकी, उसकी पूरी मांसपेशियां छिल गई थी, उसकी अंतड़ियां बाहर आ गई थी, उसकी शरीर की सारी हड्डियां दिख रही थी। उसके बाद भी पुलिस ने उस पर गैर इरादतन हत्या का केस दर्ज किया। नमस्कार, मैं shambhu kumar singh और आप देख रहे हैं National Dastak. लगातार खबरें आ रही है। पहले एक खबर बता दूं हरियाणा से। हरियाणा के खेल मंत्री पर महिला कोच ने आरोप लगाया है कि वो मेरे साथ हैरेसमेंट करते थे। उसके बाद उसने अब कहा है कि उसे 1 करोड़ रुपए का ऑफर मिला कि तुम देश से चली जाओ। मध्य प्रदेश में एक और BJP नेता पर रेप का आरोप लगा है, आरोप कह रहा हूं मैं, जैसे खेल मंत्री पर लगा है। दिल्ली में भी BJP के नेता पर आरोप है। तो क्या लिपापोती हो रही है? लोग को सवाल तो लोग यही करें। और सोचिए, एक लड़की को बाहर लाया गया है, उसका ये सीसीटीवी सामने आ गया है जिसमें वो साफ दिख रहा है कि घटना 2 बजे की है, लड़की 1:30 बजे ही घर चली आती है, जो निधि नाम की लड़की है। और इतना ही नहीं, उसे एक दोस्त भी छोड़ने आता है। तो क्या ये भी लोग अंदेशा जता रहे हैं कि क्या पूरे घटना को डाइल्यूट किया जा रहा है? सवाल है कि लड़कों का सीसीटीवी क्यों नहीं जारी हो रहा है? वो लड़के कौन थे, कहाँ से आए थे? लड़की का लगातार करेक्टर एसिसिनेशन किया जा रहा है क्योंकि वो गरीब परिवार से है। एसिसिनेशन इस तरह से किया जा रहा है कि कहा जा रहा है कि सवाल है कि वो लड़की दारू क्यों पीती थी, सवाल है कि उसके बॉयफ्रेंड क्यों थे, तो क्या आप किसी को मार देंगे?
आपको नहीं लगता जिस तरह से उसकी हत्या हुई है कुछ ना कुछ तो उस गाड़ी वालों के साथ हुआ होगा? क्या उसके साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की गई थी? क्या उसने बात नहीं मानी? और क्या वो नशे में थी, उसका ये लोग फ़ायदा उठाना चाहते थे जिसका उसने विरोध किया? और लोग लिख रहे हैं कि जो दोस्त छोड़ के भाग जाए और दो दिन बाद चुप्पी तोड़े, उस पर क्या भरोसा करना। आम आदमी पार्टी के एक विधायक हैं भारद्वाज, उन्होंने कहा है कि ये BJP की एजेंट है। तमाम इस पर जो लोगों की प्रतिक्रिया है वो जरूर सुनिए, बहुत ज़रूरी है, आपकी आंखें खोल देगी। मध्य प्रदेश में 12 साल की नाबालिग लड़की से बलात्कार, आरोपी BJP नेता निकला। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये सारी खबरें जो सोशल मीडिया पर चल रही है। सोचिए, तमिलनाडु एक्ट्रेस गायत्री रघुराम ने छोड़ी भाजपा, कहा पार्टी में महिलाएं सुरक्षित नहीं। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये BJP की महिला नेता कह रही है। सौरभ भारद्वाज ने सीसीटीवी में एक दशमलव छत्तीस एम लिखा हुआ है, मतलब लड़की लगभग डेढ़ बजे अपने घर पहुंची, हादसा दो बजे के बाद का है। इतनी जल्दी हादसे से पहले ही पहुंच गई भाजपा की स्टार गवाह। ये पूरा केस बेहद संदिग्ध होता जा रहा है, बहुत कुछ है जो दिल्ली पुलिस छिपा रही है। सौरभ भारद्वाज ने, ये वो लड़की है निधि जो गवाह बन के गुजर रही, जिसका कहना है कि ये रोड रेज का मामला है, एक्सीडेंट का मामला है, जबकि वो घटना स्थल से डेढ़ बजे ही अपने घर पहुंच गई। तो सवाल है कि क्या ये सब कुछ प्लान करके हुआ है? ये बड़ा सवाल है। और इसी को लेकर सोचिए, कैमरे लगते हैं इस इंतजार में कि कुछ गड़बड़, सोचिए तो ये लगातार आपको बता रहा हूं मैं किस तरह से आ, सोशल मीडिया पर इस खबर को लोग आ, आ, बता रहे हैं। और सवाल है कि क्या वो पिछड़ी लड़की है, गरीब लड़की है, इसीलिए उसके साथ इस तरह से हो रहा है। और सत्ता के नशे में BJP नेता भेड़िया हो गए। सोचिए, शराब के नशे में पांच आदमी इतने धुत थे कि उनको एक लड़की की कार से घसीटते हुए समय दर्दनाक चीखें नहीं सुनाई दी। दिल्ली में उसकी मौत होने के बावजूद वो नशेड़ी मौज मनाते रहे। उन पांच दरिंदों में से एक मनोज पुरी दिल्ली में मंगोलपुरी में BJP का नेता है। तो रेप इन इंडिया बयान पर मचा हंगामा, तो लोगों ने गिनाया रेप आरोपी BJP नेताओं के नाम। सोचिए किस तरह से सेंगर से लेके उन तमाम नेताओं के नाम गिनाए जा रहे हैं। रेप इंडिया के बयान पर मचा हंगामा, तो लोगों ने गिनाया रेप आरोपी BJP नेताओं के नाम, सेंगर से लेकर इन 20 शख्स के नाम शामिल हैं। तो सोचिए 20 BJP नेताओं पर संगीन आरोप है। और भारत में हर रोज छियासी रेप, हर घंटे महिलाओं के खिलाफ अपराध के उनचास मामले रिपोर्ट किए जाते हैं। तो वो मामले हैं। आज जब पुलिस ने अंजलि की दोस्त को पकड़ा तो वो टीवी पे आके अंजलि के बारे में उलूल जुलूल बकवास कर रही है। जो लड़की अपनी दोस्त को सड़क पर मरता देख उसकी मदद करने की जगह घर सो गई, उस पर आप कैसे विश्वास किया जा सकता है? अंजलि का कैरेक्टर असैसिनेशन शुरू हो चुका है, जनता समझदार है, मैं नहीं कह रहा हूँ। स्वाति मालीवाल जो कि दिल्ली की महिला कमीशन की अध्यक्ष हैं। तेरह साल की बच्ची से BJP नेता ने रे, रे, ने रेप किया, घर बुलाकर की वारदात, आरोपी की कार में भीड़ ने आग लगाई। ये मध्य प्रदेश की खबर है। और सोचिए, मैं लगातार कुछ ऐसे वीडियोस दिखा रहा हूं आपको जिस पर सवाल उठ रहे हैं और जो लोग सवाल पूछ रहे हैं वो सवाल है। लेकिन सवाल है कि मीडिया किस तरह से, हाथरस में भी इसी तरह से एक बहुजन समाज की बेटी के साथ गैंगरेप हुआ, उसकी, उसका मर्डर हुआ। उस मामले में भी सोचिए, उस मामले में भी किस तरह से लीपापोती करने की कोशिश हुई थी। और सोचिए कि एक BJP के मंत्री पर आरोप लग रहा है और वो मानने के लिए तैयार नहीं है। और तो आप कल्पना कर सकते हैं कि इस पूरे मामले में, दिल्ली का जो पूरा मामला है अंजलि का, उसमें किस तरह से लीपापोती की कोशिश हो रही है। सवाल है कि ये गैर इरादतन हत्या तो नहीं लगता है। अगर एक्सीडेंट हुआ भी है तो उसके बाद उस लड़की को इरादतन मारा गया है। गाड़ी क्यों नहीं रोकी, निकाला क्यों नहीं, पुलिस को क्यों नहीं फ़ोन किया, भागना क्यों चाह रहे थे? और जो लड़की बार बार बयान दे रही है मीडिया में आके, वो भी ये बात कह रही हैं कि जो एक्सीडेंट हुआ था, जो लोग गाड़ी में बैठे थे, उनको पता था कि एक्सीडेंट हुआ है, वो गाड़ी आगे पीछे किए हैं। लड़की के बयान की भी माने तो ये हत्या गैर इरादतन तो नहीं है, ये हत्या तो जानबूझकर किया गया है। ये अलग बात है कि पुलिस की मदद से मीडिया इसको एक रोड रेज का मामला एक्सीडेंट साबित करना चाहती है ताकि आरोपी हल्के में छूट जाए। सोचिए कि करना, हरियाणा के एक खेल मंत्री हैं जो BJP के विधायक मंत्री थे BJP से, उन पर कोच ने आरोप लगाया है, छेड़छाड़ का लगाया। बाद में अभी पता चल रहा है कि उनको एक करोड़ का ऑफर दिया गया था और कहा गया कि आप देश छोड़ दीजिए। तो बहुत सारी लंबी फहरिस्त है, लेकिन सवाल वही है, जिन लोगों ने बिल्किस बानो को छोड़ दिया, बिल्किस बानो के दोषियों को, तो मन और मंसूबा तो मजबूत होगा ही। लेकिन सवाल वही है, टीवी अखबार पर है, तनुषी जो सुसाइड करती हैं उसमें उनके बॉयफ्रेंड चूंकि मुसलमान हैं तो कैंपेन चलता है, गिरफ्तारी होती है। मैं उस आरोपी को क्लीन चिट नहीं दे रहा हूँ, जांच होनी चाहिए, गिरफ्तारी होनी चाहिए। महिलाओं पर हो रहे किसी भी अत्याचार में जांच होनी चाहिए, गिरफ्तारी होनी चाहिए। जो श्रद्धा का मामला चला मैं उसके भी साथ हूँ, मामला मीडिया को दिखाना चाहिए। लेकिन सवाल तब खड़ा होता है जब मीडिया, अगर मुसलमान आरोपी है, लड़की हिंदू है, तब खबरें दिखाती है, लेकिन वही मीडिया जब पीड़ित गैर सवर्ण हिंदू है, S C S T O B C minority या गरीब है, और आरोपी सवर्ण हिंदू है, रसूखदार है, अमीर है, तो मीडिया का चेहरा बदल जाता है।
तब वो आरोपियों के साथ हो जाती है, तब वो पीड़ित के खिलाफ हो जाती है। फिलहाल यही स्थिति दिख रही है, जैसी हाथरस में दिख रही थी वैसी ही दिल्ली में उस मासूम बच्ची के हत्यारों के पक्ष में मीडिया दिख रही है, पुलिस दिख रही है। मैं इसलिए कह रहा हूं, इस देश का जाति का चरित्र समझिए। आज के समय में अगर आरोपी मुसलमान हो और पीड़ित हिंदू हो तो आपको न्याय मिलेगा, मीडिया दिखाएगी। लेकिन अगर आरोपी, अगर पीड़ित हिंदू हो लेकिन वो गैर सवर्ण हो, S C S T O B C minority, गरीब लड़की हो, गरीब हो पीड़ित, और अगर गलती से आरोपी सवर्ण हो तो मीडिया फिर पीड़ित के साथ ना होकर आरोपी के साथ होता है। ये इस देश की सच्चाई है। और सवाल है कि BJP के वो तमाम नेता कहाँ हैं जो दिन रात तनुषी और श्रद्धा को लेकर कैंपेन चला रहे थे, इस मामले पर वो क्यों नहीं बोल रहे हैं? और पुलिस उन लड़कों का वीडियो क्यों नहीं जारी कर रही? और सवाल है कि जो निधि हैं उन पर भी सवाल उठता है कि उन्होंने अपने दोस्त को छोड़ दिया, पुलिस को इन्फॉर्म नहीं किया, उन्होंने किसी की मदद नहीं की। अब उनका वीडियो आ गया है जिससे साफ दिख रहा है कि वो अपने घर डेढ़ बजे पहुंच गई थी, एक बजकर छत्तीस मिनट देर रात, और ये घटना लगभग दो बजे रात की है। तो क्या किसी को बचाने की कोशिश हो रही है? लोग यही सवाल पूछ रहे हैं। आप लोग को क्या लगता है कि दिल्ली मामले में पुलिस बचाने की कोशिश में जुटी है? और मेरा सवाल इस देश के नागरिकों से है कि इस मामले में क्या इसलिए कैरेक्टर एसेसिनेशन किया जा रहा है ताकि आरोपियों को बचाया सके, और दिल्ली सड़कों पर क्यों नहीं है? शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।